हम कह रहा ना बाबुजी आपने नहीं दिया है अरे भाई थैरिये धैरिये थैरिये कुम गढ रहे है, क्या बाच बाबुजी, हमने इनको एक किलो सेट की थैली दी पर यह कहते हैं कि इन्नोंने सॉर पे दिये लेकिन नहीं दिये बाबुजी जूट बोल रहा है इसकी बात पर मत आना चोव रही है तब मैंने इसको सौर बेगे न तब इसने मेरे कोई सेपकी ठाइली दिये आरे बाबुजी धंदे के कसम हमको इना पैसे नहीं दिये हैं दिया एक बार बोला ना नहीं दिये बाबुजी सच और जूट का फैसला तो खुदा ही करेगा ये तो खुदा ही जानता है कौन सच्चा है और कौन जुटा है अल्ला मुसब्बुल असबाब है सब के दिलों से वाकिफ है सच और जूट को खुदा जानता है यादा मैं आपको 100 रुपिया अपनी जेव से दे दिटा हूँ आपको आपका 100 रुपिया मिल जाएगा तो इसमें जगड़ा करने की कुई जोरुर्थ नहीं है अब भाई साब आपने 100 रुपिया दे दिया है आप चले जाईये, आपका 100 रुपिया आ गया है आप जाएए, नहीं कोई बात नहीं है अल्ला जानता है कौन जूटा है कौन सच्चा है दिलों के हालों से वाकिफ है अरे आप ठैर गे? आप गए क्यूं नहीं? क्या बात है? दरसल मुझसे गलती हो गए मैंने उस फलवाले को सो रुपे दिये ही नहीं मैंने उससे जूट कहा था आप अपने ये सो रुपे रख लीजिए ये तो बहुत अच्छी बात है आपको उपकी गलती का हसास हो गया आप मुझे माफ कर दीजे माफ कर दूँ? मैं समझा नहीं है आप मुझे उस जूट के लिए माफ कर दीजे नहीं आप अपको मुझे माफी नहीं मांगने चाहिए आपको तो उससे माफी मांगने चाहिए जिसका आपने दिल दुखाया है और उसको चौर तक भी आपने कह दिया है चलो आप उससे माफी मांगेंगे मैं आपको लेके चलू चलिए भाई यह आपसे कुछ कहना चाहिए जी बाबू जी भाई साब मैंने दरसल आपसे जूट बोला था मैंने आपको सौरुपे नहीं दिये मैंने इनके सौरुपे नहीं लोटा दिये मैंने आपको चौर भी कहा रहा है आप मुझे माफ कर देजे कोई बात नहीं बाबू जी आप जैसा इंसान मैंने मेंने पहली बार देखा है और अपनी गल्ती को मान लेने वाला ऐसा इंसान सुभानलला क्योंके माफ करने वालों को خدا دنیا اور آخرت دونوں جہان میں عزت عطا کرتا ہے जैसा के हदीस رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ में ये बात आई है कि जो शक्स अपने उपर होने वाले किसी ظلم को माफ कर दे तो خدا वंदे आलम उसे उसके बदले दुनिया और आखरत में عزت अता फर्माएगा यकीनन अगर कोई हमसे गलती कर दे तो हमें उसकी गलती को माफ कर देना चाहिए इस से हमारा खुदा और रसूल खुश होता है कर दो हमारा खुश हमारा खुश हमारा खुश होता है